हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम बात करें करेंगे एक नई भर्ती के बारे में। ये जो नई भर्ती आई है हरियाणा के जींद ज़िले में आई है, एक बड़ी भर्ती है और बहुत अच्छी सैलरी आपको जो है मिलने वाली है। तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाऊंगा कि कौन-कौन सी पोस्ट निकली हुई हैं, कहाँ पर ये वैकेंसीज़ हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है और क्या जो है इसमें सैलरी स्ट्रक्चर रहने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या वीडियो आपसे मिस ना हो और आपको जो है इन चीज़ों का बेनिफिट मिल सके। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, जींद के अंदर जो है एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी, ठीक है, चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद, ठीक है। हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर जो है ये यूनिवर्सिटी आती है। तो इसके अंदर कुछ फैकल्टी पोजीशंस हैं, वेकेंट है जो कि, जिसमें आप देखेंगे कि प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर की यहाँ पे पोस्ट निकली हुई है, प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर, और by direct recruitment on regular base की ये वैकेंसी है। तो इसमें देख लेते हैं कि कौन-कौन सी वैकेंसीज निकली हुई हैं। सबसे पहले प्रोफेसर, ये है केमिस्ट्री के अंदर एक है जो कि एससी कैटेगरी के लिए रिजर्व है। उसके बाद प्रोफेसर की वैकेंसी है कॉमर्स के अंदर एक वैकेंसी है जो कि अनरिजर्व है, ये किसी भी कैटेगरी के लिए रिजर्व नहीं है। प्रोफेसर हिस्ट्री के अंदर एक वैकेंसी है, ईएसएम कैटेगरी के लिए रिजर्व है। प्रोफेसर साइकोलॉजी के अंदर एक वैकेंसी है जो कि पीडब्ल्यूबीडी जो कैंडिडेट्स होते हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए रिजर्व है। उसके बाद इसका अगर हम सैलरी देखें, प्रोफेसर की जो पोस्ट है इसके लिए जो सैलरी है एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ जो है इसकी सैलरी है, एंट्री पे है, यानी कि पर मंथ फर्स्ट मंथ से आपको जो है सैलरी मिलेगी। पे मैट्रिक्स का जो है लेवल 14 के अकॉर्डिंग ये सैलरी स्ट्रक्चर आपका दिया गया है। उसके बाद है एसोसिएट प्रोफेसर की जो पोस्ट है, केमिस्ट्री के अंदर दो हैं यहाँ पे, कॉमर्स के अंदर भी दो हैं और कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशन के अंदर एक है। एसोसिएट प्रोफेसर इंग्लिश के अंदर जो है दो पोस्ट हैं यहाँ पे और एसोसिएट प्रोफेसर मैथमेटिक्स के अंदर दो पोस्ट यहाँ पे निकली हुई हैं जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए हैं। इसके अंदर भी सैलरी काफ़ी अच्छी है, एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ जो है एंट्री पे आपकी इसमें रहने वाली है। उसके बाद इसका शेड्यूल जो है कैसे अप्लाई करना है, इसके जो ऑनलाइन फॉर्म फिल होने की जो डेट है 12 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुके हैं। 1 नवंबर 2020 तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि ऑनलाइन माध्यम से आपको अप्लाई करना होगा। और जो लास्ट डेट होगी for receipt of print copy of application, यानी कि आपको अप्लाई करने के बाद अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म का प्रिंट आउट भी लेना है और उसको by registered post, speed post या बाई हैंड आपको उसको डिपॉजिट भी करवाना है। तो इसकी जो लास्ट डेट है ये है 9 नवंबर 2020। 9 नवंबर 2020 तक आप ये भेज सकते हैं। तो यहाँ पे जो कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं ये भी आप जो है एक बार पढ़ सकते हैं। इसमें क्या है कि जब आप चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है सी आर एस यू के नाम से है, जब उसको ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको क्वालिफिकेशंस के लिए एक अनेक्सर ए दिया हुआ है प्रोफेसर की पोस्ट के लिए, और एसोसिएट प्रोफेसर की पोस्ट के लिए अनेक्सर बी वहाँ पे दिया हुआ है। तो वहाँ से आप जो है क्वालिफिकेशंस चेकआउट कर सकते हैं। स्क्रीनिंग एंड सिलेक्शन क्राइटेरिया भी दिया हुआ है एनेक्सर सी के अंदर प्रोफेसर के लिए और एनेक्सर डी के अंदर एसोसिएट प्रोफेसर के लिए। उसके बाद कैसे जो है आपका कैलकुलेट होएंगे मार्क्स वगैरह, जैसे एकेडमिक या रिसर्च स्कोर जो होगा वो भी जो है इसमें दिया हुआ है कि क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, एनेक्सर ई वहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद क्या इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें ये है कि जिन कैंडिडेट्स ने एडवर्टाइजमेंट नंबर सात दो हज़ार उन्नीस और तीन दो हज़ार बीस के अगेंस्ट अप्लाई किया था तो उनको जो है दोबारा से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, तो उनका जो है वो इसी में जो है उनको काउंट कर लिया जाएगा। एंड और क्या है इसमें, ये बेसिक कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं जो आप एक बार रीड कर लीजिएगा बिफोर अप्लाई, ठीक है। तो उसके बाद क्या है कि the candidate who applied earlier against these advertise post may claim for refund of fee to the assistant registrar Chaudhary Ranbir Singh university Jind with a valid proof latest by November तीस दो हज़ार बीस। यानी कि जिन्होंने ये जो ऊपर दी गई है एडवर्टाइजमेंट, इनके में जिन्होंने अप्लाई किया और वो अपनी फ़ीस को अगर वापस लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं, अपना रिफ़ंड वो ले सकते हैं। तो ये जो है इसमें जो फ़ीस है, फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा है। मेल और फीमेल कैंडिडेट अगर है नॉन हरियाणा रेजिडेंट तो बारह सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखी गई है। फीमेल कैंडिडेट जो है हरियाणा निवासी अगर है तो छः सौ रुपये फ़ीस है। एस सी, बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए है यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस है, ठीक है। तो जो पी डब्ल्यू डी और एक्स सर्विसमैन जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई भी फ़ीस यहाँ पे नहीं लगने वाली है। उसका जो है कुछ जो बेनिफिट्स जो होते हैं रिजर्वेशन के, जैसे S C, B C A, B C B, तो वो जो है as per government of Haryana के जो रूल रेगुलेशन है उनके अकॉर्डिंगली आपको बेनिफिट्स दिए जाएंगे। तो ये एडवर्टाइजमेंट है। अगर आप इसकी क्वालिफिकेशंस देखना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक अनेक्सर जो है डाउनलोड किया हुआ है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या-क्या उसमें मांगा गया है। ये देखिए, ये अनेक्सर ए है जो कि प्रोफेसर की पोस्ट के लिए है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस यहाँ पे दिया हुआ है for the post of professor, ठीक है। तो ऐसे ही अनेक्सर बी में एसोसिएट प्रोफेसर के लिए जो एक क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस आपको चाहिए वो दिया हुआ है। तो इसमें क्या मेंशन किया गया कि पीएचडी डिग्री होल्डर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है आठ साल का आपका मिनिमम जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे टीचिंग में है या फिर रिसर्च में है, as an assistant professor, associate professor या प्रोफेसर किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में या इंस्टीट्यूट में ये हो सकता है, ठीक है। या फिर क्या है कि आपकी पीएचडी डिग्री होनी चाहिए एंड In the relevant allied applied discipline from any academic institute or industry who has made significant contribution to the knowledge in the concerned allied relevant discipline supported by documentary evidence provided he has 10 years experience। यहाँ पे 10 years experience जो है वो मांगा गया है, ठीक है। और एकेडमिक जो क्राइटेरिया है वो आपका गुड होना चाहिए। गुड मीन्स 55% मार्क्स आपके मिनिमम होने चाहिए मास्टर डिग्री में और पीएचडी में भी होने चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसकी जो है बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, बेसिक क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है। जो भी कैंडिडेट्स इसको फुलफिल करता है वो जो है सी आर एस यू की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है। 1 नवंबर 2020 इसकी लास्ट डेट है। तो ऐसे ही आप एनेक्सर बी वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, तो I will definitely reply your question. तो आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी कि ये जो नई भर्ती आई है हरियाणा के जींद ज़िले में, उसके लिए जो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो ज़रूर अप्लाई करें। बहुत अच्छी सैलरी है, बहुत अच्छी पोस्ट है। तो आज का अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह के अपडेटेड वीडियोस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह के वीडियोस आपको मिलते रहें। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।